क्या आपको पता है कि Power BI के अंदर एक्सक्लूड या इंक्लूड वाले फंक्शन के अलावा भी एक ऐसा मेथड है जिससे आप फिल्ट्रेशन कर सकते हैं डेटा की ऑन साइट ऑफ विजुअल। कैसे? चलें आपको बता देता हूँ, टेंशन ना लें। स्क्रीन आपके सामने है। यहाँ पे ये हमने पिछले लेक्चर के अंदर प्लॉट बनाया था। मैं यहाँ पे राइट क्लिक करता हूँ, डुप्लीकेट करता हूँ इसे, तो ये मेरे पास डुप्लीकेट आ गया। मैं इसको जीरो नाइन करके इंक्लूड एक्सक्लूड के बजाय इसको filter का नाम दे देता हूँ। ठीक है, जैसे मैंने इसको filter का नाम दिया तो आपको पता है कि पिछले लेक्चर्स के अंदर हमने देखा था कि यहाँ से किसी भी चीज़ पे सिलेक्ट करें तो वो filter हो जाती है एंड सो ऑन सो फोर्थ, फिर आप उसको इंक्लूड करते हैं या एक्सक्लूड करते हैं। इसका एक और तरीका भी है कि आप यहाँ पे राइट साइड पे जाएं, यहाँ पे slicer के नाम से, filter एंड slicer के नाम से, slicer क्या होता है, ये वाला बटन है, इस पे अगर आप क्लिक करेंगे तो आपके पास अपने डैशबोर्ड के अंदर इस तरीके से एक slicer आ जाएगा। आप इस slicer को छोटा कर लें, यहाँ पे ले आएँ और मैं इसको थोड़ा सा जूम इन कर लेता हूँ। अब इस slicer में मैं क्या करूँगा, डेटा ऐड करूँगा। तो मैं यहाँ पे add data and build your visual, मैं इसको क्लिक करके रखता हूँ और जैसे मैं बिल्ड के ऊपर देखता हूँ तो यहाँ पे ऐड डेटा भी कर सकता हूँ। So what I can do, मैं यहाँ पे डायमंड पे जाके मैं यहाँ पे जो मेरे पास विजुअल के अंदर कट एंड प्राइस के दो कॉलम और कलर, ये तीन कॉलम पिछले डेटा सेट के अंदर यूज हुए हैं, मैं वही करूँगा। यहाँ से कट के कॉलम को उठाऊंगा, फील्ड के ऊपर रख दूंगा and now you can see कि हमारे पास यहाँ पे एक चेक बॉक्स आ गया, समथिंग लाइक दिस, और इस चेक बॉक्स को हम छोटा भी कर सकते हैं, बड़ा भी कर सकते हैं and this is how it it will look like. मैं इसको थोड़ा सा जूम आउट करता हूँ ताकि आप इसको नज़र, अ, में ला सकें, देख सकें। And now you can see कि ये मेरे पास इस तरीके से चेक बॉक्स आ गया। अब आप देखिएगा कि मेरे पास यहाँ पे ये सारे के सारे ideal, premium and so on so forth cut पड़े हैं। मैं यहाँ पे वेरी गुड पे क्लिक करता हूँ एंड you will see कि सिर्फ और सिर्फ वेरी गुड का डेटा आ जाएगा। मैं प्रीमियम पे क्लिक करता हूँ तो ये मेरे पास प्रीमियम का डेटा आ जाएगा। मैं आइडियल पे क्लिक करता हूँ तो स्लाइस होकर सिर्फ और सिर्फ आइडियल का डेटा आ जाएगा। गुड पे क्लिक करता हूँ गुड का आ जाएगा। फेयर पे क्लिक करता हूँ तो मेरे पास फेयर का आ जाएगा। अब यही नहीं, ज़रा और सुनिए कि ये तो हो गया सिंपल सा मेरे पास ऑप्शन जिसके ऊपर मैंने एक डेटा को स्लाइस कर लिया था। There is another thing what I can do is मैं यहाँ से प्राइस को उठा के ऐड डेटा यहाँ पे ऐड करता हूँ। नाउ यू विल सी कि मेरे पास कट और प्राइस दोनों चीज़ें आ गई हैं। लेकिन जैसे मैं फेयर पे क्लिक करता हूँ तो ये प्राइस के डेटा पॉइंट्स मेरे पास सारे के सारे आ रहे हैं, but I don't want to check that one. इसके बजाय मैं क्या करूँगा, मेरे पास एक और तरीका है कि मैं यहाँ से प्राइस का कॉलम को अनसेलेक्ट कर दूं and then I also select this cut का कॉलम, कलर को उठा के यहाँ पे ले आऊँ and now you will see कि मेरे पास जिस एक कलर का डेटा मैंने लाना है वही मेरे पास आएगा। So this is how you can actually slice the data. और इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, स्लाइस के अलावा अगर मैं सिर्फ और सिर्फ प्राइस को रखूं तो आप यहाँ पे एक स्पेसिफिक प्राइस को भी सिलेक्ट कर सकते हैं और उसका डेटा पॉइंट आपके पास आ जाएगा। And this is how you can actually slice different kind of data set. अब आप, आप सोच रहे होंगे कि ये तो स्लाइस की ऑप्शन तो हमारे पास आ गई है और हमारे पास ये स्लाइस की ऑप्शन कैटेगरी के लिए बिल्कुल बेहतर है। बिल्कुल ये कैटेगरी के लिए बेहतर है, but not for, uh, different kind of other data set. अब आप क्या कर सकते हैं, इसको मद्देनज़र रखते हुए आप किसी भी किस्म का कोई भी एनालिसिस कर सकते हैं और अपने डेटा को स्लाइस कर सकते हैं।
And this is how you can actually slice and instead of include and exclude option आप अपने डेटा के ऊपर डिफरेंट किस्म की स्ट्रेटजीज को लगा के डेटा को स्लाइस करके अपने इंट्यूटिव कहूँगा या ऑब्जर्वेशंस कहूँगा उनको रिपोर्ट्स के अंदर सेव कर सकते हैं। See you in the next lecture.